सुना आपने क्रिस्प, आज हम यही chips बनाएँगे बहुत ही आसान से तरीके से फ्रेंड्स। तो hi friends, welcome to Chetna's kitchen. आज मैं आपके लिए बहुत ही स्पेशल, मज़ेदार सी और बहुत ही शानदार सी रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, तो वीडियो में लगातार बने रहें। मैंने यहाँ पे ये आलू लिए हैं फ्रेंड्स। आलू की चिप्स बहुत ही आसान है बनाना और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनी है, जैसे कि आपने देखा है। तो बस सबसे पहले क्या करना है, आलू को हमें छील लेना है चाकू से या फिर पीलर से, जैसे भी आपको सही लगे आलू को छील लेना है कुछ इस तरीके से। तो मैंने यहाँ पे पाँच से छः आलू लिए हैं, वेट के हिसाब से देखिए तो वन एंड हाफ के जी के करीब आलू लिए हैं और इनसे गाइस बहुत ही शानदार और बिल्कुल शुद्ध तरीके से हमारी chips बन के तैयार होगी, जिसको हम व्रत वगैरह में खा सकते हैं या फिर नॉर्मली वैसे भी खा सकते हैं, जैसे भी थोड़ी बहुत भूख लगे। तो अब हमें क्या करना है, मैंने आलू छील लिए हैं और आलू छील के अलग अच्छे पानी में से निकाल लिए हैं, क्योंकि गाइस आलू के अंदर काफ़ी सारा मॉइस्चर होता है तो वो हमें निकालना है। तो तो यहाँ पे हमने आलू की चिप्स बनाना स्टार्ट कर दी हैं, जिससे हम गाजर वगैरह घिसते हैं ना, वो उसके अंदर एक पार्ट ऐसा होता है जिससे चिप्स भी निकाली जा सकती है, जैसा कि मैंने मैंने लिया है और आपने देखा ही है। तो ये देखिए, इससे बहुत ही शानदार चिप्स निकलती है फ्रेंड्स, इससे हमें कोई अलग मशीन की ज़रूरत नहीं है। और ये देखिए, मैंने यहाँ पे चार आलू से और इतनी सारी चिप्सें बना ली हैं, बहुत सारी। और इनको हमें बिना किसी झंझट के ये बनाना है, फटाफट तरीके से कैसे बनाए, तो वीडियो में एंड तक बने रहे और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर देना। तो बस हमें अब करना क्या है, ये जो हमने चिप्स बनाई है इसको हमें तीन से चार बार अच्छे पानी में से निकालना है। फ्रेंड्स, ये प्रोसेस करनी बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि आलू के अंदर काफ़ी सारा स्टार्च होता है, वो हमें निकालना होता है। तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, मैं बार बार में से इसको अच्छे पानी में से निकाल रही हूँ। इस स्टेप को करते हुए मुझे लगभग तीन से चार बार मैंने इसको अच्छे पानी में से निकाल लिया है और चिप्स हमारी बिल्कुल अच्छे से क्लीन हो चुकी है और बिल्कुल साफ़ पानी आने लगा, तब मैंने इनको आगे की स्टेप जारी रखूँगी। तो बस इस तरीके से चिप्स हमारी बिल्कुल फ्रेश तैयार हो चुकी है। अब हमें क्या करना है, कोई भी बर्तन के अंदर गर्म पानी कर लीजिए आप। जब गर्म पानी हो जाए तो चिप्सों को रख देना है हमें इसके अंदर और हमें सिर्फ दो मिनट तक ही इनको उबालना है। यहाँ पे आप गैस का फ्लेम हाई करके उबाल सकते हो, सिर्फ दो मिनट तक ही। टाइम देख लीजिएगा, दो मिनट के बाद में हमें गैस बंद कर देना है और चिप्सों को निकाल लेना है। इससे क्या होगा, जो चिप्स हैं एक तो इनमें स्टार्च पूरा का पूरा ख़त्म हो जाएगा और ऐसे चिप्सों में कालापन नहीं आएगा। तो बस इसीलिए इसको उबालना ज़रूरी है। उबाली हुई चिप्स को आप स्टोर करके भी रख सकते हो, अगर वो वीडियो चाहे तो वो भी शेयर कर दूँगी, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता देना। तो बस उबाली हुई कुछ नहीं है, अगर आपको ये इनको स्टोर करनी है तो आप इनको सुखा दीजिए छाया के अंदर और ये बिल्कुल सूख जाएँ तब इनको कंटेनर में डाल के रख लीजिए। बट मुझे यहाँ पे ये फटाफट बनानी है तो मैंने क्या किया, दो मिनट के बाद में उबलने के बाद में इनको बाहर निकाल लिया है। कोई भी सूती कपड़े के ऊपर आप इनको बिछा दीजिए इस तरीके से। और मैंने यहाँ पे कोई भी ये पेपर से इसको सुखा लेंगे या फिर कपड़े या फिर इसके ऊपर तो आप कपड़ा रख सकते हो कुछ इस तरीके से। ये देखिए मैंने दोनों प्रोसेस बता दिए। इससे क्या होगा, जो भी इसके अंदर एक्स्ट्रा पानी है ना वो पानी निकल जाएगा और बस कुछ नहीं, हाथों हाथ हमें इनको फ्राई करने के लिए ले चलना है कढ़ाई की तरफ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत आसान है इन चिप्सों को, बस हमें इसका थोड़ा सा पानी अलग करना है। इससे क्या होगा, हमारी चिप्स बिल्कुल कड़क बनेगी और बिल्कुल क्रंची बनेगी। इधर मैंने कढ़ाई के अंदर तेल गर्म होने के लिए रख दिया है और फटाफट से इसके अंदर चिप्स डाल देते हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स, जैसे ही मैं चिप्स डाल रही हूँ वो बिल्कुल फ्राई होके और ऊपर आ रही हैं। इसका मतलब हमारी चिप्स बहुत ही क्रंची बनेंगी। मैं आपको दिखाऊंगी वीडियो में। तो बस इस तरीके से हमें इनको फ्राई करना, थोड़ा थोड़ा सा हल्का सा कोटेड कलर आ जाए। ये देखिए काफ़ी अच्छा सा कलर भी आ चुका है और चिप्स हमारी बिल्कुल फ्राई हो चुकी हैं फ्रेंड्स, बिल्कुल बाज़ार वाली जैसी हुई है। और तो इससे बेटर तरीका और क्या हो सकता है, इसको हम व्रत में भी खा सकते हैं या फिर ऐसे भी चाय के साथ भी खा सकते हो। चाय के साथ ही चिप्स तैयार हो जाती है, बस इतना ही टाइम लगता है। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे चिप्स को फ्राई कर लिया है, कितना प्यारा कलर आया है। दूसरा बैच उसी तरीके से तैयार कर लूँगी। तो मैंने क्या किया, इधर हमारी चाय बन रही है, इधर मैंने चिप्स भी तैयार कर लिया है। तो बस इससे अच्छा ब्रेकफास्ट हो सकता है क्या, जो बच्चों को बड़ों को सबको बहुत पसंद आता है। और घर में बनी हुई चीज़ें अगर हम खाते हैं तो कोई दिक्कत नहीं होती किसी के भी। अगर व्रत में खाते हो तो भी बहुत अच्छा होता है चिप्स वगैरह। इस तरीके से फटाफट से बन जाती है, बिल्कुल बिना किसी मेहनत के, बहुत ही आराम से बन जाती है। तो बस इस तरीके से फटाफट से मैं इनको फ्राई कर लेती हूँ, क्योंकि इधर मेरी चाय बन रही है और बनने वाली है चाय भी। तो बस तैयार है आज की हमारी ये बहुत ही स्पेशल शानदार सी मज़ेदार सी आलू की चिप्स की रेसिपी, जो फटाफट बन जाती है। सिर्फ पाँच मिनट में ये चिप्स बन के तैयार होती है फ्रेंड्स। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे दूसरा बैच भी तैयार कर लिया। बहुत ही क्रंची हमारी चिप्स बन के तैयार हुई है। आप इसको ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही शानदार बनती है। और तो ये देखिए मैंने यहाँ पे इस तरीके से करके स्टेप बाय स्टेप पूरी की पूरी चिप्स निकाल ली हैं, जैसा कि आप देख पा रहे हो। तो फ्रेंड्स बच्चों को बहुत पसंद होती है ये चिप्स, उनको ये मुंह पर यही होता है कि हमें चिप्स खानी है। तो बस फटाफट से आप भी इस तरीके से बच्चों को खुश कर सकते हो और आराम से घर पे बना के दे सकते हो। बहुत ही कम बजट में बहुत सारी चिप्सें तैयार हो जाती है। मैंने बहुत कम मेहनत में ये चिप्स तैयार की है, जिसका क्रिस्प आप सुन लीजिए खुद ही।
तो बस तैयार है आज की हमारी ये बिल्कुल कुरकुरी, करारी और बहुत ही स्पेशल, बिल्कुल फ्रेश आलू की चिप्स की रेसिपी जो सबको काफ़ी ज़्यादा पसंद आने वाली है। आप अगर आप इनको व्रत के लिए रख रहे हो तो आप क्या करिए, इसके अंदर आप जो सेंधा नमक आता है वो डाल लीजिए और व्रत में इंजॉय कर सकते हो। अगर नॉर्मल खाना चाहते हो तो आप इसके अंदर थोड़ी सी लाल मिर्ची पाउडर, नमक डाल सकते हो और सबको खिला सकते हो। तो बस मैंने यहाँ पे क्या किया, नमक डाल दिया क्योंकि मुझे यहाँ पे व्रत के लिए नहीं बनानी। अगर आपको व्रत के लिए बनानी है तो मैंने बता दिया। तो मैंने यहाँ पे नमक डाल दिया इसके अंदर। थोड़ा सा मैं ये मैगी मसाला डाल देती हूँ क्योंकि बच्चों को ये बहुत पसंद होता है और गाइस इसका फ्लेवर भी बहुत अच्छा होता है। आप चाहो तो चाट मसाला भी डाल सकते हो। मैंने थोड़ी सी लाल मिर्ची पाउडर डाल दी है और ये मैंने डाल दिया है सेंधा नमक थोड़ा सा। तो बस अब हमें इनको अच्छे तरीके से मिक्स कर देना है और तैयार है हमारी बहुत ही शानदार स्पेशल सी चटपटी सी करारी सी बहुत ही मज़ेदार सी चिप्स। सिर्फ हमने पाँच आलू के अंदर ये बनाई है चिप्स और ये देखिए काफ़ी सारी बन गई। और फ्रेंड्स इसमें से पहले ही जैसे जैसे मैंने इनको तली ना तो बच्चे पहले ही इसको ले गए उठा उठा के, तो बस इतनी ही बची है। तो इसमें मैंने थोड़ी लाल मिर्ची पाउडर वगैरह ऐड कर ली क्योंकि थोड़ा चटपटा भी खा लेंगे। और बस तैयार है हमारी आज की स्पेशल मज़ेदार सी चिप्स की रेसिपी। तो बस आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन प्रेस कर देना और लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।